हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ मोटो के तीन सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग स्मार्टफोन्स, मोटो का G85 और जो है दोस्तों Moto Edge 50 Fusion और Edge 50 Neo. Edge 50 Neo और जो है दोस्तों ये अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है और G85 Fusion पहले लॉन्च हुए थे। तो इस वीडियो में मैं इन तीनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा 16,000 से 24,000 के बजट में मिलने वाले आपको मोटो के इन तीनों स्मार्टफोन्स में से कौन सा लेना चाहिए, क्या क्या खूबियां हैं, क्या क्या कमियां हैं। तो वीडियो को लाइक करके एंड तक जरूर देखिएगा। और जो है दोस्तों डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक है, कोई सा भी स्मार्टफोन खरीदना हो, कुछ भी खरीदना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से खरीद लीजिएगा। कई बार सेल लग जाती है, प्राइसिंग कम हो जाती है। Moto G85 दोस्तों आपको अभी सेल में जो है सोलह हज़ार का मिल रहा है। ये स्मार्टफोन आपके लिए बढ़िया रहेगा अगर आपका बजट जो है दोस्तों मतलब सोलह हज़ार सत्रह हज़ार तक ये सो पर आप बिल्कुल भी नहीं बढ़ सकते, थोड़ा सा वेट करके भी तो आप इस फोन को ले सकते हैं दोस्तों। G85 जो आपको ये मिल जाता है, इसके अंदर आपको पहली खूबी ये दी गई है, इसके अंदर आपको मिल जाती है दोस्तों आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज, तो रैम और स्टोरेज सही मिल जाती है। दूसरी खूबी इसके अंदर आपको जो है दोस्तों यूआई काफ़ी बढ़िया मिलता है, फालतू की एप्लीकेशंस नहीं है, एड्स की झंझट नहीं है कुछ भी, तो ब्लॉटवेयर नहीं मिलता। इसके अंदर आपको डिस्प्ले में जो है वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो स्मूथनेस काफ़ी बढ़िया है। बाकी इसकी तीसरी सबसे बड़ी खूबी है इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी। डिस्प्ले की जो क्वालिटी है दोस्तों वो तो काफ़ी बढ़िया है। इसके अंदर आपको पी ओलेड डिस्प्ले मिलती है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी कमाल की मिल जाती है। एजिस बेजल्स काफ़ी कम है और सोलह सत्रह हज़ार के बजट में इसके अंदर आपको मिल जाता है दोस्तों कर्व डिस्प्ले का डिज़ाइन। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन भी इसके अंदर आपको बहुत ही तगड़ा दिया गया है। डिज़ाइन जो है दोस्तों डिस्प्ले का काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, कलर्स भी आपको काफ़ी अच्छे मिलते हैं, यूआई भी काफ़ी बढ़िया है, रिफ्रेश रेट भी अच्छा है, साइज़ भी बढ़िया है, पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन और कर्व डिस्प्ले की वजह से तो दोस्तों ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा यूनिक हो जाता है इस बजट के अंदर। मतलब इस बजट के अंदर आपको बहुत ही कम स्मार्टफोन मतलब एक दो ही देखने को मिलते हैं जिनके अंदर आपको क्वालिटी वाइज बढ़िया फीचर हो या किसी बड़े ब्रांड के तो बहुत ही कम देखने को मिलते हैं जिनके अंदर आपको जो है दोस्तों कर्व डिस्प्ले मिल जाए, वो भी इतना कम बजट में फाइव जी के साथ। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है जी टी फाइव में। इसी के साथ जो है दोस्तों मोटो के सभी फोन्स के डिज़ाइन जो है ना सिंपल ही रहते हैं, तो इसके अंदर भी सिंपल डिज़ाइन है। वीगन लेदर फिनिश में डिज़ाइन आपको दिया गया है, तो क्वालिटी आपको डिज़ाइन की काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। बाकी जो दोस्तों बीच में मोटोरोला की ब्रांडिंग है, सिंपल डिज़ाइन में आपको कैमरे दिए गए हैं, तो डिज़ाइन इसके अंदर आपको क्वालिटी में काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, जो कि इसकी तीसरी तीसरी चौथी खूबी है। ये चीज़ आपको बढ़िया मिलती है। और 50 एम बी का मेन कैमरा दिया गया है, परफॉर्मेंस आपको कैमरे की बढ़िया मिल जाती है। काफ़ी स्लिम फोन है, पतला है, हेडफोन जैक नहीं दिया गया। चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक मिल जाता है, सिम की ट्रे नीचे दी गई है, दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। साइड में वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन है, फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के अंदर ही है। ऊपर से देखेंगे नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी दिया गया है इसके अंदर, तो ये चीज़ भी आपको बढ़िया मिल जाती है दोस्तों। परफॉर्मेंस जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो है अच्छी मिलती है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है, एंड्रॉइड का जो है लेटेस्ट वर्जन मिलता है, तैंतीस वॉट का चार्जर है बॉक्स में। और इसी के साथ जो है प्रोसेसर जो मिलता है इसके अंदर आपको Snapdragon six S gen three मिलता है, तो परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी मिल जाती है। तो प्राइस के हिसाब से जो है दोस्तों इसके अंदर आपको मतलब छः सात खूबियाँ बढ़िया मिलती है। एक तो इसकी डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया है, दूसरा इसका यूआई अच्छा है, तीसरा इसके डिज़ाइन की क्वालिटी बढ़िया है, चौथा इसके अंदर आपको कैमरा अच्छा दिया गया है, पांचवा इसके अंदर आपको बैटरी चार्जर सही मिल जाते हैं, छठी खूबी इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज अच्छी दी गई है, और सात सातवीं खूबी इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाती है। तो अगर आपको मतलब ऑलराउंडर टाइप का फ़ोन लेना है, आप थोड़ी बहुत गेमिंग करनी है, तो आप इसको फ़ोन को ले सकते हैं। सोलह हज़ार में आपको सबसे बड़ी खूबी इसमें ये मिलती है दोस्तों, डिस्प्ले कर्व है, और जो है इसका एक्सपीरियंस आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, काफ़ी स्लिम फ़ोन है। तो ये सारी खूबी आपको जी एटी फाइव में मिलती है। चलिए देखते हैं अगर आप अपना थोड़ा सा बजट बढ़ा लेते हैं और Edge 50 Fusion खरीदते हैं तो वो अभी आपको मिल रहा है दोस्तों बीस हज़ार के आसपास। तो इसका भी प्राइसिंग जो है तेईस से बीस हज़ार के आसपास चल रही है। तो ये चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। मतलब प्राइसिंग पहले तेईस थी और अब बीस के आसपास चल रही है तो प्राइसिंग काफ़ी डाउन हो गई। इसके अंदर आपको जो है आठ जीबी रैम मिल जाती है, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ। तो रैम और स्टोरेज इसके अंदर भी आपको सही दी गई है। इसके अंदर आपको जो है दोस्तों डिस्प्ले मिल जाती है पीओएलईडी तो इसके अंदर भी आपको वही दो खूबियां मिलती हैं और डिस्प्ले में रिफ्रेश रेट और भी ज्यादा मिल जाता है इसके अंदर one twenty, one forty four hertz, sorry display जो है वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक आपको दूसरे फोन्स में देखने को मिलती है, इसमें वन फोर्टी फोर हर्ट्ज तक रिफ्रेश रेट मिलता है, तो स्मूथनेस और भी कमाल की है। डिस्प्ले इसके अंदर भी आपको पीओलेड दी गई है, लेकिन कलर्स वगैरह और जो ब्राइटनेस है ना और ज्यादा कमाल के इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। और इसके अंदर भी आपको कर्व डिस्प्ले दी गई है। ये सबसे ज्यादा पॉपुलर फोन है दोस्तों मोटो का फ्यूजन जो है दोस्तों, ये स्मार्टफोन आपको बहुत ही कमाल का मिलता है, बहुत सारे लोग जो है दोस्तों इसको पसंद करते हैं और इसकी सेल भी बहुत ही तगड़ी रहती है। तो ये आपको Edge 50 Fusion आपको काफी कमाल का मिल जाएगा। इसी के साथ जो है दोस्तों इसके अंदर भी आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। तो तीन खूबी इसके अंदर आपको ये बढ़िया मिल जाती है। बाकी चौथी खूबी इसके अंदर भी आपको डिजाइन मिल जाता है दोस्तों ग्रीन कलर में वीगन लेदर फिनिश के साथ। तो डिजाइन की क्वालिटी जो है दोस्तों इसके अंदर भी काफी तगड़ी दी गई है, स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। थोड़ा सा डस्टी टाइप का तो हो जाता है, गंदा टाइप का, लेकिन उसको आप क्लीन कर लिएगा, आप जो उसको साफ करेंगे तो साफ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी इसके अंदर भी आपको फिफ्टी एमबी का मेन कैमरा मिलता है, परफॉर्मेंस आपको कैमरे की काफी बढ़िया मिल जाती है इसके अंदर। कैमरा इसके अंदर आपको और ज्यादा बेटर दिया गया है, तो वो चीज काफी बढ़िया मिलती है दोस्तों फ्यूजन के अंदर आप इसको ले सकते हैं। इसी के साथ जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो है बाकी Features जो मिलते हैं, बैटरी के बारे में बात करें तो पाँच हज़ार एम एच की इसके अंदर भी आपको बैटरी मिल जाती है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा इसके अंदर भी, तो वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। चार्जर मिलता है इसके साथ सिक्सटी एट what का, तो अड़सठ वॉट का चार्जर इसके अंदर आपको दिया गया है। लेफ्ट साइड से देखेंगे प्लेन डिजाइन है, काफी स्लिम फोन है, ये भी पतला है काफी। नीचे की तरफ आपको हेडफोन जैक नहीं मिलता, सिम की ट्रे मिल जाती है और जो है दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। साइड में वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन, फिंगरप्रिंट स्कैनर डिस्प्ले के अंदर ही है। ऊपर की तरफ से देखेंगे नॉइस कैंसिलेशन माइक और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट इसके अंदर भी आपको मिल जाता है। आठ जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज इसके अंदर आपको दी गई है और प्रोसेसर मिलता है Snapdragon seven S gen two. तो परफॉर्मेंस आपको जी एटी फाइव से भी ज़्यादा बेटर इसके अंदर आपको देखने को मिल जाती है, प्रोसेसर और ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। तो अगर आपकी बजट की दिक्कत नहीं है तो दोस्तों आपको कर्व डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन चाहिए और क्वालिटी में काफ़ी तगड़ा डिस्प्ले और ज़्यादा बेटर चाहिए, तो इसके अंदर आपको वही छः सात खूबियाँ मिल जाती हैं, लेकिन ये क्वालिटी में और ऊपर है। इसके अंदर एक तो डिस्प्ले का फर्क आपको मिलता है, डिस्प्ले की ब्राइटनेस कलर्स और ज़्यादा बेटर है और जो दोस्तों इसी के साथ जो इसके अंदर आपको प्रोसेसर थोड़ा ज़्यादा बेटर मिल जाता है, चार्जर ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, कैमरा ज़्यादा बढ़िया मिलता है। तो आप मोटो का Edge 50 Fusion खरीद सकते हैं। अगर आपको ये सारी खूबियाँ क्वालिटी में और ज़्यादा ऊपर चाहिए तो आपको ये चार हज़ार रुपये के आसपास और महंगा पड़ेगा। चलिए बात करते हैं दोस्तों लास्ट फ़ोन की, मोटो के Edge 50 Neo के बारे में, जो कि आपको जो बिल्कुल ही लेटेस्ट मिल जाता है, अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। लेकिन ये फ़ोन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही अलग टाइप के यूज़र के लिए है। जैसे बहुत सारे लोगों की नीड ऐसी होती है ना कि उनको कॉम्पैक्ट फ़ोन चाहिए, बहुत ज़्यादा मतलब छोटा टाइप का, तो इसकी सबसे बड़ी खूबी है दोस्तों ये साढ़े छः इंच से भी कम साइज़ में आता है, सिक्स पॉइंट फोर इंचेस के आसपास इसमें डिस्प्ले मिलती है।
तो ये बहुत ही सुपर कॉम्पैक्ट फ़ोन है, बहुत ही छोटा है। तो उस टाइप का फ़ोन अगर आपको चाहिए ना कॉम्पैक्ट जो ईजी ईजी टू कैरी हो दोस्तों, कहीं भी ले जाने में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो मतलब पॉकेट फ्रेंडली हो, वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। तो वो चीज़ काफ़ी बढ़िया इसके अंदर मिल जाती है। यही इसकी सबसे बड़ी खूबी है मोटो के Edge 50 Neo की। इसके अंदर आपको जो है दोस्तों डिस्प्ले में मिल जाता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो स्मूथनेस आपको बढ़िया मिल जाती है। यूआई तीनों स्मार्टफोन्स का काफ़ी कमाल का है। अब इसके अंदर आपको जो है दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी जो दी गई है, वो जो है दोस्तों कलर्स वगैरह काफ़ी कमाल के मिल जाते हैं। थोड़े और ज़्यादा बेटर कलर्स इसके अंदर दिए गए हैं, लेकिन इसकी प्राइसिंग भी ज़्यादा ही आपको और सबसे महंगा मिलता है। चौबीस हज़ार, तेईस हज़ार के आसपास आपको मिलेगा। आठ जीबी रैम, दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज मिल जाती है तो स्टोरेज इसमें आपको ज़्यादा दी गई है, बाकी रैम तो उतनी है। डिस्प्ले इसके अंदर आपको कर्व नहीं मिलती, फ्लैट मिलती है। तो अगर आपको मतलब कर्व डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन नहीं चाहिए, फ्लैट डिस्प्ले आपको चाहिए और जो छोटा टाइप का फ़ोन चाहिए, तो वही चीज़ इसके अंदर बढ़िया दी गई है। तो डिस्प्ले जो इसमें आपको फ्लैट मिलती है दोस्तों और जो है कलर्स वगैरह में काफ़ी तगड़ी है। बाकी इसके अंदर भी आपको जो है दोस्तों वीगन लेदर फिनिश में डिजाइन दिया गया है, लेकिन कलर वगैरह आप देख सकते हैं इसका और भी ज़्यादा तगड़ा आपको मिलता है, बिल्कुल यूनिक कलर। बाकी जो है कलर्स जी एटी फाइव के अंदर भी काफ़ी सारे अवेलेबल हैं, तो जो सा मतलब जो भी आप खरीदेंगे ना, आपको उस टाइम पर जो भी मिल जाए तो आप देख सकते हैं। कई सारे कलर्स जो है फ्यूजन के अंदर भी अवेलेबल हैं और जो है जी एटी फाइव में भी, इसमें भी, तो आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। सभी में डार्क कलर काफ़ी सारे अवेलेबल्स हैं और इसके अंदर आपको 50 एमपी मेन कैमरा मिलता है, लेकिन तगड़ी परफॉर्मेंस आपको इसमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है कैमरे की। फ्रेम की क्वालिटी भी इसकी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सॉलिड है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन हेडफोन जैक इसके अंदर भी आपको नहीं दिया गया। डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको मिल जाता है, साइड में वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन, ऊपर से देखेंगे noise cancellation mic, Dolby Atmos का सपोर्ट मिल जाता है। बैटरी मिलती है इसके अंदर तैंतालीस सौ एमएच के आसपास, तो बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको नॉर्मल टाइप का देखने को मिलेगा, बैटरी थोड़ी डाउन दी गई है इसमें, तो आपको जो है मतलब कुछ चीज़ें बढ़िया भी मिल जाती है इसके अंदर। और मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7300 प्रोसेसर मिलता है, तो परफॉर्मेंस भी आपको इसके अंदर सबसे तगड़ी देखने को मिल जाएगी। प्रोसेसर इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दिया गया है, लेकिन यही प्रोसेसर ना रियलमी के अंदर अभी पंद्रह हज़ार के फ़ोन्स में भी आ रहा है, पंद्रह सोलह हज़ार में, तो वो चीज़ देखने को मिलती है। अगर आपको मतलब मोटो पे ही भरोसा है तो आप जो है फ्यूजन मतलब एच फिफ्टीन you को देख सकते हैं, ये आपके लिए बढ़िया रहेगा। इसके अंदर आपको कॉम्पैक्टनेस काफ़ी बढ़िया मिलती है, काफ़ी छोटा फ़ोन है, डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी तगड़ी मिल जाती है, डिज़ाइन काफ़ी तगड़ा है, कैमरा काफ़ी अच्छा है, परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाती है, स्टोरेज ज़्यादा है, तो ये इसकी खूबियाँ हैं। बाकी जो चीज़ें मुझे इसमें थोड़ी डाउन लगी, बैटरी थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए थी, डिस्प्ले आपको फ्लैट मिलती है, कर्व नहीं मिलती इसके अंदर, तो ये चीज़ें थोड़ी सी डाउन है। बाकी जो दोस्तों सबकी अलग अलग नीड है, सबकी अपनी अपनी ज़रूरत है, तो हो सकता है आपकी ज़रूरत की चीज़ इसमें बढ़िया हो तो आप इसको ले सकते हैं अगर आपको इसकी खूबियाँ पसंद आई। तो ये तीनों के अंदर खूबियाँ कमियाँ, चले बात कर लेते हैं आपको तीनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो मुझे तो सबसे बढ़िया लगा Edge 50 Fusion, मुझे सबसे ज़्यादा वही पसंद आया। आप ज़रूर बताइएगा आपको कौन सा अच्छा लगा। वैसे जी एटी फाइव भी बढ़िया, अगर पैसों की दिक्कत है तो जी एटी फाइव भी कमाल का फ़ोन है, मतलब कम पैसों में काम चल जाएगा आपका। आपको कौन सा पसंद आया जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। कोई सा भी स्मार्टफोन कुछ भी खरीदना हो, सेल लगती रहती है, प्राइसिंग कम हो जाती है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जरूर खरीदिएगा कोई और आइटम भी। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।